नमस्कार, मैं शारदा पांडे Asan Zindagi किसी एपिसोड में आपका स्वागत करती हूँ। आज मैं आपको बताऊंगी अगहन चार गुरुवारों के बारे में। जैसा कि अगहन महीने अभी चल रहा है, इस अगहन महीने के एक माह में चार गुरुवार पड़ते हैं, दो शुक्ल पक्ष में और दो कृष्ण पक्ष में। तो तमाम बहनें बोलती हैं कृष्ण पक्ष का भी रहना चाहिए कि नहीं, शुक्ल पक्ष का भी रहना चाहिए कि नहीं, चारों गुरुवार रहना चाहिए। इसके पहले Asan Zindagi में वीडियो डाल चुकी हूँ, विधिवत पूजा के बारे में बताई हूँ कि क्या-क्या aghan guruvar को होता है। तो जो माँ लक्ष्मी से संबंधित व्रत करते हैं या करना चाहते हैं उनको aghan guruvar का पूजा और व्रत जरूर करना चाहिए। जैसे कि भादों महीने में माँ लक्ष्मी का सोलह दिवसीय पूजा होता है। उसी प्रकार से जब भी माँ लक्ष्मी जी का पूजा होता है, वैभव लक्ष्मी हुआ, भादों महीने की लक्ष्मी की पूजा हुआ, ये aghan guruvar का पूजा हुआ, ये माँ लक्ष्मी जी का पूजन होता है। तो इसमें क्या करना चाहिए कि जो नए फसल का जो अभी धान हुआ है, इसी धान के चावल का ढेरियाँ बनाई जाती हैं, पहले भी वीडियो में बताई हूँ। और कलश में, कलश के नीचे अष्टदल कमल बनाएं और उसी का आटा, जो नया धान है उसी के चावल का आटा या तो खुद मिक्सी में पीस लें या चक्की में पिसवा लें, तो उसी आटे से माँ लक्ष्मी का पद चिन्ह, पाँव का चिन्ह अपने मेन गेट से शुरू करके और पूजा घर तक, घर में आती हुई लक्ष्मी का बनाना चाहिए। गाय के घी का, गाय के घृत का, शुद्ध घी का दो बत्ती वाला दीपक जो मेन गेट है उसके दाएं और बाएं तरफ दोनों तरफ दीपक लगाएं, दो बत्ती वाला। और दीपक का जो लौ है वो घर के अंदर तरफ होना चाहिए, बाहर तरफ नहीं। तो घर के अंदर तरफ उसका मान्यता ये है कि जब घर के अंदर तरफ आप लौ करोगे तो आपका घर दिखेगा इधर। और माँ लक्ष्मी तो भ्रमण करती ही हैं पृथ्वी पर। इस समय में ब्रह्म मुहूर्त में जो माँ लक्ष्मी के भक्त रहते हैं अपना आ, मतलब चार बजे से साढ़े चार बजे से चार बजे से लेकर दरवाज़ा खोल देते हैं। और एक दिन पहले ही, यानी कि गुरुवार के दिन झाड़ू पोछा या कोई भी साफ सफाई का काम नहीं करते। एक दिन पहले ही, सूर्य अस्त होने से पहले ही, जैसे पहले भी बताई हूँ, गाय के गोबर से दोनों तरफ दरवाजे की तरफ लीप के और सुबह चार बजे नहाने वहाने के बाद अच्छे से रंगोली वगैरह बना के और गुलाब के पंखुड़ियों से सजा के और दीप लगा दिया जाता है। नहाने वहाने के बाद फूल वगैरह तोड़ के रखा जाता है, शाम को या सुबह भी तोड़ सकते हैं। तो शाम को जब फूल आप तोड़े तो उसमें एक वो जो कुश घास होती है वो डाल दें तो वो ताज़ा माना जाता है तोड़ा हुआ फूल। तो इसी तरीके से मैं आपको बता रही हूँ, घर में प्रश्न जैसे कई ठो आते हैं, तो घर में जैसे कई लोग पूजा, बृहस्पति जी का कई लोग पूजा करते हैं, बेटियां भी, बहुएं भी, माताएं भी। तो इनका प्रश्न है कि एक घर में कई लोग पूजा व्रत कर सकते हैं, तो हाँ बिल्कुल हाँ कर सकते हैं।
और बोलती हैं कि अलग अलग चौकी सजाएं सब कि एक ही चौकी में पूजा कर लें, यानी जो चौकियों में ढेरी वगैरह बनती है चावल की, उसमें सिक्के रखे जाते हैं, फूल से आवाहन किए जाते हैं देवी देवता को, तो एक ही चौकी पर, जैसे कि मान लीजिए कोई हम बहुत बड़ा पूजन कराते हैं जाप वगैरह, तो नौ ग्रह का शांति अलग अलग जगह नहीं होता, एक ही जगह होता है। नौ ग्रह का जो चित्र वगैरह बनते हैं चावल से, एक ही जगह होता है। तो एक ही चौकी पर सभी लोग एक ही चौकी पर कपड़ा बिछा के कलश स्थापना करके अष्टदल कमल वगैरह बना के माँ का विग्रह रख के और उस पर जो चावल की ढेरियाँ होती है उसको रख के सभी लोग एक ही दीपक में, जो दीपक रहता है श्रीफल जरूर रखें, एक ही चौकी पर सभी लोग पूजन कर सकते हैं। और इसमें बताई भी हूँ कि आपको क्या-क्या करने हैं। ये गुरुवार का व्रत बारह वर्षों तक का किया जाता है। बारह वर्षों के बाद आप इसका उद्यापन भी कर सकते हैं, या तो फिर चौदह या चौबीस, नौ वर्ष, ऐसे आप जितना भी चाहें इस aghan guruvar के व्रत को कर सकते हैं। aghan guruvar का व्रत बहुत ही फलदायी होता है। अतिशीघ्र इसका फल अगर श्रद्धा भक्ति से पूजा किया जाए तो मिलता है। कुछ ऐसी सावधानियां भी हैं जो कि सभी गुरुवार में बताती हूँ, विशेषकर जब हम कोई अनुष्ठान करते हैं तो उससे संबंधित क्या नहीं करना चाहिए ये भी आपको जानना चाहिए। तो सबसे पहले सरसों का तेल निषिद्ध है इस गुरुवार को, सभी गुरुवार को मैं बताती हूँ। सरसों के तेल से कोई भी भोजन पदार्थ न बनाएं। झाड़ू से संबंधित, यानी नई झाड़ू न खरीदें, न पुरानी झाड़ू फेंकें। कभी-कभी हम लोग क्या करते हैं, जैसे नई झाड़ू है तो उसको थोड़ा बहुत आगे का काटना छांटना कुछ भी करते हैं, तो गुरुवार के दिन न करें। झाड़ू अगर कहीं पड़ी है, रखी है, तो उसको लांघना भी नहीं चाहिए। मान लीजिए आपका गलती से पाँव उधर पड़ गया तो आप वापस चले आइए इधर, झाड़ू को लांघना भी नहीं चाहिए। रद्दी, जो घर का रद्दी, पेपर, कॉपी, पुस्तक, जो भी लोहा कबाड़ होता है, वो गुरुवार के दिन नहीं बेचना चाहिए। गुरुवार के दिन बगैर साबुन, तेल, क्रीम, पाउडर के ही सादे पानी से स्नान करके पानी में थोड़ा हरिद्रा यानी हल्दी का पाउडर डाल के स्नान करने के बाद विधिवत माँ लक्ष्मी का पूजन करना चाहिए। अगर आपके पास केले का स्तंभ हो, केले का पत्ती या केले का छोटा-छोटा पौधा और आंवले के पत्तियां, तो इससे माँ लक्ष्मी के लिए तोरण बना के सभी माँ लक्ष्मी का जो मंडप होता है, आम का पत्ती का तोरण वगैरह, वो सब सजा के विधिवत पूजन करना चाहिए। माँ लक्ष्मी की आरती नहीं करनी चाहिए। माँ लक्ष्मी का श्री सूक्त, माँ लक्ष्मी जी का पाठ, स्तोत्र, स्तवन, ये सब पढ़ना चाहिए। और जैसा मैं बता रही हूँ कि सुबह ब्रह्म मुहूर्त में पूजन का काफ़ी महत्व है। उसी समय माँ लक्ष्मी घर में अपने भक्तों को सूक्ष्म रूप से प्रवेश करती हैं, धन धान्य से अपने भक्तों को भरे रहती हैं, कभी भी धन धान्य की कमी नहीं होती है।
जो हम दीप जलाएंगे सुबह, तो आप जब तक पूजा करें तब तक दीप जलता रहे। कोई कोई क्या करता है कि अखंड दीप भी जला देते हैं। अखंड दीप मतलब सुबह का जला हुआ दीप संध्याकालीन जो पूजा होता है तब तक जलता रहता है, कभी-कभी रात भर जलता है। तो ऐसी आवश्यकता नहीं, आप पूजा के समय सुबह भी दीप जलाएं और शाम को संध्या के समय साफ कपड़े वगैरह पहन के और माँ लक्ष्मी जी के सामने पुनः दीप जलाएं, कपूर जलाएं और माँ से प्रणाम करके जो भी आपकी विनती हो, प्रार्थना हो, सुनाना चाहिए। तो मैं आपको बता रही हूँ कि aghan guruvar को क्या-क्या करना चाहिए, क्या-क्या नहीं करना चाहिए, तो आप इसका विशेष ध्यान दें। पहले भी वीडियो डाला हुआ है। और कहीं-कहीं ये जो पर्व है aghan guruvar का, बहुत उत्साह से मनाया जाता है, बहुत ही उत्साह से, और बहुत लोगों को इससे फ़ायदा भी हुआ है। इन चारों गुरुवार में आप व्रत रह के मीठा भोजन एक समय, एक समय आप मीठा भोजन खाएं और चाहें तो आप फल खाकर भी व्रत कर सकते हैं। इस व्रत में ये नियम है कि दो बार नहीं खाया जाता, यानी आप चाय वगैरह और पानी वगैरह पी सकते हैं दिन में कई बार, लेकिन अगर भोजन या फल ले रहे हैं तो एक ही बार खाएं। और मैं उन सभी माताओं बहनों से जो भी अस्वस्थ हैं, बीमार हैं किसी भी कारण से, तो वो ये कठिन व्रत को ना करें। फिर भी आप करना चाहते हैं इस व्रत को तो आप एक टाइम भोजन और एक टाइम फल लेकर करें, अगर आप बीमार हैं तब। लेकिन जो इसकी पूजा की विधि है, जो ब्रह्म मुहूर्त में उठ के माँ लक्ष्मी का आवाहन किया जाता है, मेन गेट को खोल दिया जाता है और मेन गेट से लेकर पूजा कक्ष तक जितने भी दरवाजे हैं उन सबको खोल दिया जाता है। सुगंधित धूप से, सुगंधित फूलों से माँ को आवाहन किया जाता है, माँ को बुलाया जाता है, माँ को इत्र जरूर चढ़ाया जाता है। और पान, जैसे लौंग, इलायची, फूल वाली लौंग, लौंग, इलायची, छोटी सुपारी, जितनी छोटी हो सके उतनी छोटी सुपारी, जितनी छोटी सुपारी होती है उतनी कोमल होती है। देवी देवताओं को इसीलिए छोटी सुपारी चढ़ती है। तो छोटी सुपारी दो पान पर रख के हर गुरुवार को माँ को जरूर चढ़ाएं। और कई प्रश्न है, जैसे गुरुवार को हम जब स्थापना कर देते हैं माँ लक्ष्मी जी का, तो ये कहना है कि वो प्रश्न है कि चारों गुरुवार उसी चौकी पर पूजन करें या उसको हटा दें। तो हर पूजा का विधान है। गुरुवार के दिन माता का आप स्थापना करोगे तो गुरुवार का स्थापना हो जाएगा, फिर शुक्रवार को चौकी और जो ढेरी ओरी का सब चीज़ है सब हटा दिया जाएगा। और हर गुरुवार को नया कलश, यानी आप जो वस्त्र बिछाओगे वो वस्त्र धो के पुनः वही बिछा सकते हो। जो पीले वस्त्र रहेंगे चौकी के लिए वही पुनः बिछा सकते हो। एक पीला झंडा भी बनवा लो, पीला या लाल, क्योंकि लाल माँ लक्ष्मी जी का है झंडा, पीला बृहस्पति की वजह से पीला भी बनवा सकते हो, पीला या लाल, या दो झंडे बनवा लो, एक पीला और एक लाल, दो झंडा भी आप लगा सकती हैं। तो दूसरे दिन यानी जैसे कि कपड़े पर जो चावल की ढेरी वगैरह रहेगी तो उसको हटा के अब आप पिछला वीडियो सर्च करोगे तो आपको पता लग जाएगा कि उन चावलों के ढेरियों का क्या किया जाता है।
उसमें बताई हूँ, आप सर्च करके ज़रूर देखें। और उस कपड़े को धो लें और दू-, पुनः दूसरे गुरुवार को फिर वही कपड़ा बिछाएं और उस चावल को अलग रखें। और क्या करना है पिछले वीडियो में आप देखें, फिर नए चावल से ढेरियाँ बना के अष्टदल कमल बना के नया कलश स्थापना करें और दूसरे दिन हटा दें। ये चारों गुरुवार को आपको करना है। पीले जो आसन होता है वो पीला हो तो ज़्यादा अच्छा है। पीले वस्त्र पहने, धुला हुआ, जैसे बताई हूँ कि तेल वगैरह आपको नहीं लगाना है। उसी तरीके से हल्दी और केसर का तिलक अपने माथे पर लगाएं और माँ लक्ष्मी को भी स्वर्ण तिलक माना जाता है, सोने का तिलक माँ लक्ष्मी को पहले लगाएं, कलश में लगाएं, फिर अपने भी लगाएं। मान लीजिए केसर महंगे हैं, आपके पास नहीं है, तो सिर्फ हल्दी का भी तिलक माँ लक्ष्मी जी को और अपने माथे में भी लगा सकती हैं। मैं आपको बता रही हूँ कि इस aghan guruvar में आप क्या करें कि आपके सारे जो कष्ट हैं धन से संबंधित, घर में अशांति है, जो भी कुछ है, वो जो आप प्रार्थना करोगे माँ लक्ष्मी सभी वरदान देने में सक्षम है, सभी कुछ आपको देंगी। तो इस गुरुवार को, जैसे कि अभी मैं जो वीडियो बना रही हूँ तो आज बुधवार है, तो आपको गुरुवार के तैयारी करने के लिए आज से ही तैयारी करना है कि क्या-क्या आपको करना है हर बार। उसके बाद जब चौथा गुरुवार जब आ जाता है तो जैसे कि हर गुरुवार को आप प्रसाद चढ़ाओगे, चने की दाल का लड्डू बना के अपने घर में, बाहर से नहीं, लड्डू वगैरह बना के। जब चौथा गुरुवार आए तो माँ लक्ष्मी को सोलह श्रृंगार भी चढ़ाया जाता है। हर गुरुवार को तो नहीं, लेकिन चौथे गुरुवार में सोलह श्रृंगार भी चढ़ाएं। माँ लक्ष्मी को साड़ी भी चढ़ाएं पीले या लाल रंग की। और पान जैसे बता रही हूँ तो पान हर गुरुवार को लगेगा, भोग के साथ पान। भोग में आप फल या कुछ भी, बेसन का हलवा कुछ भी बना के आप माँ को भोग लगा सकती हैं, लड्डुओं का भी भोग लगा सकती हैं। तो मैं आपको बता रही हूँ aghan guruvar में आपको क्या करना चाहिए और क्या नहीं करना चाहिए। जो कलश रखोगे वो कलश तांबे का या पीतल का होना चाहिए, स्टील का नहीं होना चाहिए। कलश पर श्रीफल रख दें, दीप अलग से जला दें, आरती नहीं करनी है, ये आपको मैं बता रही हूँ। और लाल गाय को 100 ग्राम चने की दाल और 100 ग्राम गुड़ किसी भी चीज़ में कागज़ वगैरह रख के लाल गाय को आप खिलाएं। ये चारों गुरुवार खिलाएं। वैसे ये नियम ही है, ऐसे आप पूजा व्रत नहीं कर पा रहे हैं तब भी आप साल में सभी गुरुवार को बोल रही हूँ, आप लाल गाय को चना की दाल और गुड़ खिला सकती हैं। इससे भी लक्ष्मी माँ प्रसन्न होती हैं और आपको धन धान्य से परिपूर्ण करती हैं। ये भी उपाय हो गया। ये उपाय है लक्ष्मी से संबंधित, ये उपाय मैं बता रही हूँ। कई ऐसी बेटियां हैं जो कि गुरुवार के जो ये चारों गुरुवार का जो व्रत है उनका इतनी श्रद्धा है कि वो पुत्र मांगे तो उनको पुत्र मिला, तो इतने श्रद्धावान हो गई वो बेटियां कि मतलब सब गुरुवार aghan guruvar का जो व्रत होता है ये बहुत श्रद्धा भक्ति से करती हैं। माँ लक्ष्मी का पूजन वैभव पूर्ण करना चाहिए, इसलिए देसी इत्र मंगा लें, गुलाब, गेंदा, कमल। गेंदा तो बहुत बहुतायत मिल रहा है अभी इस समय, ठंड का मौसम है।
गुलाब और कमल का पुष्प भी माँ लक्ष्मी को चढ़ाएं, विधिवत पूजा करें। लाल फूलों की माला माता लक्ष्मी को चढ़ाएं। और जो चुन्नी आप पहले गुरुवार को चढ़ाओगी वही चुन्नी आप धुल के चारों गुरुवार को चढ़ा सकती हो। गुरुवार के दिन विशेष लाल साड़ी या पीली साड़ी चढ़ाएं। आप उसको खुद भी यूज कर सकती हैं। सोलह श्रृंगार में पान, बिछुआ, सिंदूर, बाकी सभी लाल चूड़ियाँ वगैरह जो भी सोलह श्रृंगार में आते हैं माँ को चढ़ाएं। खुद यूज करें, घर वालों को दें, बाहर दान नहीं दिया जाता है। और जो कपूर की थाली होती है उसमें दक्षिणा भी डालें और सभी दक्षिणा अंतिम सोमवार में ब्राह्मण को या किसी ब्राह्मणी को जब भोजन कराएंगे तो उसको दे देना। आरती करके, आरती घुमानी नहीं है। तो मैं आपको बता रही हूँ कि aghan guruvar का पूजन आप इस बार कैसे करें। अब रही जल की बात, तो जल क्या होता है, जैसे संध्या के समय आपका नल वगैरह आता रहे तो दो बूंद थोड़ा सा गंगा जल डाल लें लोटे में या किसी भी पात्र में। उसके बाद उसमें आप साधारण जल भर के आप माँ के पास रख दें। उस जल से आप सुबह पूजा कर सकती हैं। वो जल ताज़ा और स्वच्छ माना जाएगा क्योंकि उसमें गंगा जल पड़ा रहेगा। उड़द की दाल, जैसे आप बताई हूँ कि सरसों का तेल इस्तेमाल नहीं करना है, उड़द की दाल किसी भी तरीके से, बड़ा या कुछ भी चीज़, और खिचड़ी, खिचड़ी भी किसी तरीके, चाहे अरहर की दाल हो, उड़द की दाल हो, मूंग की दाल हो, खिचड़ी नहीं बनाना है। उड़द की दाल, सरसों का तेल बिल्कुल इस्तेमाल नहीं करना है गुरुवार के दिन। जो लक्ष्मी को चाहते हैं उन सब चीज़ों का ध्यान देना चाहिए। ऐसे ही आगे जितने भी पर्व आ रहे हैं उन सभी के वीडियो देंगे आपको। हमारे चैनल को आप सब्सक्राइब कर लें, ऐसे ही हमारे साथ बने रहें, देखते रहें Asan Zindagi. तब तक के लिए नमस्कार।